हे गाइस, स्वागत है आप सभी का GagTech यूट्यूब चैनल में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप tatacliq.com पर ऑर्डर रिटर्न कैसे कर सकते हैं, ऑर्डर रिटर्न करके आप अपना पैसा रिफंड कैसे ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि ये मेरा यूट्यूब चैनल है, अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और उसी के सामने ये जो आप देख रहे हैं बेल आइकन का बटन, आप इस पर भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, आपने अपने tata cliq ऐप ओपन कर लेनी है। जब आप अपनी tata cliq ऐप ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आपने my account वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप नीचे देख सकते हैं स्क्रीन पर my account पे जब आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपके जो भी रिसेंट्स के ऑर्डर होंगे जो आपने अभी किए होंगे हाल फिलहाल, वो आपको यहाँ शो हो रहे होंगे, उनकी लिस्ट आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएगी। तो मैंने यहाँ पे एक ऑर्डर कर रखा है, तो अभी यहाँ पे एक ही ऑर्डर शो हो रहा है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। दोस्तों मैंने ये टी शर्ट ऑर्डर किया था, आप देख सकते हैं 6 अगस्त को, और ये मुझे रिसीव्ड हो गया है अब तो, लेकिन इसमें कुछ इशू आ रहा है तो मैं इसको रिटर्न करना चाहता हूँ, रिटर्न करके अपना पैसा वापस लेना चाहता हूँ tatacliq.com से। तो दोस्तों आपको ऐसे अपने ऑर्डर पर पहुंच जाना है। ऑर्डर पर जाने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर ऑर्डर पर क्लिक करना है। जब आप अपने ऑर्डर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके ऑर्डर की डिटेल आपके सामने खुलकर आ जाएगी दोस्तों। तो यहाँ पे आप देखेंगे नीचे एक ऑप्शन आ रहा है रिटर्न, तो आपने इस पर रिटर्न वाले टैब पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे बोलेगा प्लीज़ सिलेक्ट रिटर्न रीज़न, यानी कि आप क्यों रिटर्न करना चाहते हैं, इसका क्या रीज़न है, तो आपको यहाँ पर रीज़न सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए होंगे आपको, आप इनमें से कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। आपको अगर प्रोडक्ट डिफेक्टिव मिला है या आपको प्रोडक्ट इनकरेक्ट मिला है या आपको जो प्रोडक्ट मिला है वो फिट नहीं है, तो आप यहाँ से इनमें से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं अभी जो लास्ट वाला ऑप्शन है product does not fit well, इस पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर एड कमेंट्स का ऑप्शन है, तो ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो यहाँ पे कुछ लिख भी सकते हो या आप नहीं चाहो तो यहाँ पे इसको खाली भी रहने दे सकते हो, ऐसे ब्लैंक। उसके बाद दोस्तों आप नीचे देखेंगे कंटिन्यू का बटन है, आपने इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये आपसे पूछेगा रिफंड के लिए। उसके बाद दोस्तों आपने रिफंड पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जब आप रिफंड पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपने रिफंड का मोड सिलेक्ट करना है, यानी कि आप tata cliq के वॉलेट में अपना जो रिफंड लेना चाहते हैं या फिर आपने जिस मोड के थ्रू पेमेंट किया है आप उसी मोड में रिफंड लेना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपने अपने बैंक से पेमेंट करी है नेट बैंकिंग के थ्रू या क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड के थ्रू, तो आप उसी में वापस लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे नीचे ऑप्शन बैक टू सोर्स, तो आपने इस पर क्लिक करना है, या फिर आप चाहते हैं tata cliq के वॉलेट में लेना, तो यहाँ पे लिखा हुआ क्लिक कैश, तो आपने इस पर क्लिक करना है।
तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आपने जिस मोड के थ्रू पेमेंट किया है आप उसी को सिलेक्ट कीजिए। जिससे आपने पेमेंट किया होगा उसी उसी मोड में आपका पेमेंट आपको मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इन दोनों में से एक ऑप्शन कोई भी चूज़ कर लेना। उसके बाद नीचे आप देखेंगे यहाँ पे चेक बॉक्स है, I agree to return all items in their original condition. ये आपसे यहाँ पे बोलेगा कि आपको ये कंडीशन यहाँ पे अप्रूव्ड करनी है कि जो आप ऑर्डर रिटर्न कर रहे हैं, जो आइटम रिटर्न कर रहे हैं वो ओरिजिनल कंडीशन में होना चाहिए, उसका एमआरपी टैग वगैरह जो आता है साथ में वो लगा होना चाहिए। तो ये आपको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेनी है कंडीशन। उसके बाद आप देखेंगे कंटिन्यू का बटन है नीचे, आपने उस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना पिकअप एड्रेस चेक कर सकते हैं एक बार, आपने जो दे रखा है वो आपको पिकअप एड्रेस यहाँ पर शो हो रहा होगा और नीचे लिखा होगा सिलेक्ट मोड ऑफ रिटर्न, तो यहाँ पे ऑलरेडी ये सिलेक्टेड होकर आ रहा होगा। उसके बाद नीचे आपने सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी जो रिटर्न रिक्वेस्ट है वो यहाँ से रेज हो चुकी है, उनको वो एक्सेप्ट हो जाएगी और आपका पिकअप करके वो ले जाएंगे। आपका ऑर्डर वो रिसीव्ड कर लेंगे, उसके बाद आपको पेमेंट ट्रांसफ़र कर देंगे। तो मैक्सिमम यहाँ पे थ्री बिजनेस डेज लग जाते हैं पेमेंट आने में। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं ये लिखा आ रहा है, a pickup has been scheduled, we will collect the item in three business days, your refund request will be proceed once we receive the original item. यानी कि उनको आइटम आपका मिल जाएगा, उसके तीन दिन के अंदर अंदर आपका पैसा आपको रिफंड मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप tata cliq पे कोई भी आइटम या ऑर्डर रिटर्न कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको इसमें कुछ समझ नहीं आया हो तो आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। दोस्तों मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट फिर दोबारा करूंगा कि अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।